नमस्ते, अभी तक Monday to Friday मैं सुप्रिम कोट में रहता था और Saturday Sunday को आपके बीच में रहता था कहीं पे रामराजी पे चर्चा होती थी, कहीं पे एक भारस्रेश्ट भारत पे चर्चा होती थी, कहीं पे एक देश एक विधान पे चर्चा होती थी और इस तरीके से हमने 2023 में 115 जिले कवर किये और 2024 में अब तक हमने 30 जिले कवर कर लिए लेकिन अब हमने तैंग किया है कि अगले 3 महीने तक अब हम कोट नहीं आएंगे, अब कोट में जाना बंद करेंगे और अगले 3 महीने तक सब्ता के सातों दिन रामराजी पे चर्चा होगी, एक भारस्रेश्ट भारत पे चर्चा होगी, एक देश, एक विधान पे चर्चा होगी केवल सटर्डे संडे या छुट्टी की दिन नहीं बलकि अब सोमवार, मंगलवार, बुद्वा, बहस्पतिवार, सुक्रवार प्रतेख दिन करेंगे तो यदि आप अपने जिले में वर्किंग डे में भी प्लान करना चाहते हैं तो आप प्लान करिए अब हमने ये तैं किया है जून तक प्रतेख दिन रामराजी पे चर्चा होगी एक देश एक विधान पे चर्चा होगी एक भारस त्रेष्ट भारत पे चर्चा होगी और संबिधान में कौन कौन से संसोधन करने है उस पे भी चर्चा करेंगे सम्मिधान में क्या जोड़ना है, सम्मिधान से क्या निकालना है, इस पे भी चर्चा करेंगे एक देश एक पुलिस संगीता क्यों जरूरी है, एक देश एक सिख्षा संगीता क्यों जरूरी है एक देस एक दंड संगीता क्यों जरूरी है एक देस एक नागरिक संगीता क्यों जरूरी है सिटिजन से पैक्ट में क्या-क्या बदलाओ की जरूरत है भलस्टा चार अपराद कैसे जड़से खतम होगा अराजक्ता कैसे खतम होगी सड़क के किनारिया वाइद निर्मार कैसे खतम होगा इन सभी बातों पे आप सप्ता के प्रतेक दिन चर्चा होगी यानि मंडे हो या तुजडे, वेडनेस डे हो या थस्डे, सटेडे हो या संडे, रामराज एक भारत स्रेष्ट भारत और एक देस एक विधान पी चर्चा जारी रहेगी, मैं आपसे भी अग्रह करता हूँ, अपने जिले में कम सकम एक कारिकम अवश्य प्लान करिए, विसे आप कोई भी कर सकते हैं, आप की लगता है जिले में धरमांतरन बहुत बड़ी समस्या, उस पर भी चर्चा कर सकते हैं, राष्ट के जो प्रमुख खत्रे उस पर भी आप चर्चा कर सकते हैं, विसे जो आपको करना है करिये, अगर आप बिजनेस आप उपर ऑडियनस जादा है तो आप के लिए कैसा कारून होना चाहिए उसमें चर्चा कर सकते हैं तो जो आपके छेत्री की समस्या है जो आपके जिले की समस्या है जो आपके राजी की समस्या है उन समस्याओं का मूल कारण क्या है अस्थाई समाधान क्या है इसमें चर्चा करने के लिए अब मैं प्रतेक दिन आ कानून की उस पे चर्चा नहीं हो रही है दुरभागी यह है आम जंता को इस कानूनों के बारे में ज्यादा नॉलेज नहीं है तो इसका प्रचार प्रसार कैसे हो समस्या का मूल कारण क्या है समस्या का स्थाई समाधान क्या है जब तक इस पे चर्चा नहीं होगी तब तक ब उस पैट रुकेगी ना धर्मानतर रुकेगा और एक बात याद रखेगा। 75 साल पहले अपना सब कुछ छोड़ के लोग भागे थे। वो सोच कैसे खतम होगी, वो जो विभाजनकारी सोच कैसे खतम होगी, हम उस पे चर्चा करेंगे। लोग जो भारत को नहीं मानते, भारत की संस्कृति को नहीं मानते, भारत की परंपरा को नहीं मानते, भारत की ज्यानविज्यान को नहीं मानते, भारत की तीज दिवहार को सब कुछ विदेश ही मानते हैं उसका अस्थाई समाध्धान क्या इस पर भी चर्चा करेंगे याद रखेगा आज के नेता 25 साल के बाद आपके बच्चों को बचाने नहीं आएंगे आज जिन नेताओं की पीछे आप घूम रहें न यह 25 साल के बाद आपके बच्चों को हो थे इन सभी विश्यों पर चर्चा करने के लिए मंडे टू संडे सब्ता के सातों दिन मैं उपलब्ध हूं आप भी अपने छेत्र में कारिक्म आयुजित करिए मैं अवश्या हूंगा